Hello friends, welcome to my channel taste in kitchen 24। आज हम बनाएंगे आलू की बहुत ही चटपटी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो इसमें ना ही हमें आलू को उबालना है, दस मिनट लगेंगे मुश्किल से इसे बनाने में। बहुत ही चटपटी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होगी। चाहे तो इसे आप स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं, स्टार्टर भी रख सकते हैं, या फिर चावल के साथ साइड डिश सब्ज़ी के साथ में भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप बनाकर देखिएगा। और आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं क्योंकि इसमें अदरक लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने medium size के आलू ले लिए हैं। तो आलूओं को हमने छील लिया है, छील कर इनको आधे पीसेस में काट लेना है। अगर आलू बड़े ज़्यादा हों तो उसको तीन पीसेस में इस तरह से काट लें, वरना कोशिश करें आप छोटे आलू लें और उसको आधा आधा आप इस तरह से गोल गोल काट लें। धोकर आलूओं को कपड़े से सुखा के तभी फ्राई करें। तो हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। इसमें हम फ्राई करेंगे करीब 50 से 60 परसेंट तक हमको इसमें कुक कर लेना है आलू को। तो अगर छोटे आलू होंगे तो जल्दी कुक हो जाएंगे, बड़े आलू होंगे तो थोड़ा फ्राई होने में टाइम लगेगा। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें ताकि ये ऊपर से ज़्यादा रंग भी ना जले इसका और अंदर तक सिक जाए। तो ये देखिए 50 टू 60 परसेंट कुक हो गया है, स्पून डालने पर अंदर चला गया है। तो इन्हें हम निकाल लेंगे और जो बड़े आलू है उन्हें फ्राई होने देंगे। तेल से निकालकर आलू को थोड़ा सा ठंडा करके और इस तरह से हम ग्लास से प्रेस कर लेंगे। तो थोड़ा ये प्रेस करने के बाद हम इसे दोबारा फ्राई करेंगे, यानी कि पाँच दस मिनट के लिए आप थोड़ा बाहर रखें, ठंडा हो जाए तब दोबारा फ्राई करें, तो जिससे ये एकदम क्रिस्पी लेयर भी आएगी और काफ़ी टाइम तक ये क्रिस्पी रहता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरह से बाकी के जो आलू फ्राई हुए थे वो भी मैंने तेल में से निकाल लिए हैं और उनको भी इसी तरह से प्रेस कर लिया है। अब आलूओं को करीब सात आठ मिनट तक मैंने बाहर रखा ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए और उसके बाद में हमने तेल को दोबारा गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें हम इसको फ्राई कर लेंगे। अगर आलू ज़्यादा गल जाएंगे और उसे हम प्रेस करेंगे ना तो वो पूरा टूट जाएगा। तो हल्का कच्चा आलू रखते हैं जिससे प्रेस करने पे वो टूटे भी नहीं और हल्का सा प्रेस हो जाए। तो एक टाइम में हम पाँच से सात टिक्कियाँ फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हमको एक साथ में भर नहीं देना है कढ़ाई को, क्योंकि आप जब पलटेंगे तो वो टूटने का रहेगा। तो देखिए दो तीन मिनट में ये एकदम क्रिस्पी हो जाएंगी और अंदर तक कुक भी हो जाएंगी क्योंकि हमने इसे प्रेस कर दिया है। तो इसी तरह से फ्राई करके मैंने सारे ये आलू टुक निकाल लिए हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने एक चम्मच सरसों का तेल गरम करने रख दिया है। इसमें हमने आधा चम्मच छोटा चम्मच से हल्दी डाल दी है। दो चुटकी हम इसमें Hing डाल देंगे। आधा चम्मच के करीब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हो तो दोनों तरह का आप थोड़ा थोड़ा डाल दें। एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें भुना हुआ जीरा डाल देंगे। पिसा हुआ भुना हुआ जीरा रखा था मेरे पास, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हम एक मिनट तक मसाले को भूनेंगे ताकि ये कच्चा ना रहे मसाला।
तो ज़्यादा गर्म तेल ना हो जब भी आप मसाला डालें, तेल को थोड़ा सा ठंडा करके ही मसाला डालें, नहीं तो मसाला जल जाएगा, क्योंकि हम इसमें पानी भी ऐड नहीं करेंगे। सूखा मसाले को भूनना है। तो करीब दो मिनट हो गए थे मसालों को भूनते हुए। इसमें नमक डाल देंगे। नमक अभी तक हमने नहीं डाला था। और जो आलू हमने उस तरह से फ्राई किया है ना, उसमें ऑयल भी बहुत कम लगता है। तो उस तरह की आप चाट भी बना सकते हैं, आलू की टिक्की चाट। तो ये मसाला भुन गया है। अब इसमें हम ये जो आलू हमने फ्राई किए थे ये डाल देंगे। देखिए बहुत ही क्रिस्पी हैं, मतलब ऐसे प्रेस होने पे ऐसे लग नहीं रहा, सॉफ्ट एकदम। इसको हम मसाले के साथ में अच्छे से भूनेंगे। तो बस दो मिनट हमको मसाले के साथ इसको भूनना है। ऊपर से मैंने करीब आधा चम्मच अमचूर पाउडर डाल दिया है। अमचूर नहीं हो तो आप नींबू का रस डालें और दोनों चीज़ें भी आप डाल सकते हैं। तो मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया है और इसको हम मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखें और जब आप खाएं तब आप ऊपर से नींबू का रस भी निचोड़ के खा सकते हैं, अगर ज़्यादा आपको चटपटा टेस्ट पसंद है तो, वरना अमचूर से काफ़ी खट्टा हो जाता है। और ऊपर से मैंने हरा धनिया काट कर भी डाल दिया था। तो ये हमारा आलू टुक बनकर तैयार है। सिंधी रेसिपी है ये, बहुत ही टेस्टी लगती है। चाहे तो आप व्रत में बनाएं या फिर ऐसे ही खाएं। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी रेसिपी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।